आज हम डीपली समझने की कोशिश करेंगे कि एक्चुअली चल क्या रहा है मार्केट में, कहाँ पे जा सकता है मूवमेंट और क्या हो सकता है आगे के दिन। नमस्कार, मैं अजीत सिंह स्वागत करता हूं आपके चैनल Thakur Capital में। अगर देखा जाए तो मार्केट में एक बहुत ही गजब की retailers को बाहर निकालने की स्ट्रेटेजी चल रही है। समझते हैं हम कैसे। अब यहां पे हम लोग देखें तो एक लो जो प्रिंट किया है वो निफ्टी ने किया है इस पॉइंट पे, जो है 17,613, 17,613। और आज अगर हम लोग बैंक निफ्टी का मूवमेंट देखें कि बैंक निफ्टी ने क्या किया है, तो बैंक निफ्टी ने अपने प्रीवियस लो को, मतलब जो 29 अक्टूबर को जो लो बनाया था, यहाँ पे देखें तो 29 अक्टूबर को लो बनाया था निफ्टी ने, वो अभी तक सस्टेन्ड है, वो ब्रेक नहीं हुआ है। पर आज बैंक निफ्टी ने उस लो को ब्रेक किया। ये हम लोग चेक कर सकते हैं। इस लेवल को हम लोग इस लेवल की बात कर रहे हैं, ये लेवल को आज बैंक निफ्टी ने ब्रेक किया और जो क्लोजिंग है वो उसके ऊपर दी है। अब यहाँ पे देखें तो निफ्टी ने वो लेवल अब बहुत दूर है अब तक, मगर बैंक निफ्टी ने वो लेवल को ब्रेक किया और उसके ऊपर क्लोजिंग दी। अब यहाँ पे देखें तो दोनों, दोनों इंडिकेटर, दोनों इंडेक्स एक साथ नहीं चल रहे हैं, दोनों एक साथ अलाइन नहीं कर रहे हैं। अब बात समझें तो एक साइडवेज होता हुआ मार्केट हमको दिख रहा है। आज अगर हम लोग गिरावट देखें निफ्टी में तो 143 पॉइंट की है, मगर हम लोग ये देख सकते हैं कि पहले जो निफ्टी था वो नाइन थाउजेंड, टेन थाउजेंड के लेवल पे था और आज जो निफ्टी है वो 17,000 के लेवल पे है। तो एक परसेंट भी निफ्टी का 170 पॉइंट होता है। तो हम लोग देखें तो आज निफ्टी एक परसेंट नहीं गिरा है। हम लोग देखें तो एक टाइम 200 पॉइंट माइनस था निफ्टी, मगर नीचे के लेवल से बायर थोड़ा सा बाइंग किया आज उन्होंने। हम लोग एक घंटे के चार्ट पे देखें तो इस लेवल पे, मगर एक सही तरीके से देखें तो एक लो था, एक लोअर हाई था, एक हायर लो था, एक हायर हाई था, वापस एक हायर लो स्टैब्लिश करता हुआ हमको दिख रहा है निफ्टी। मतलब कोई भी सेलिंग प्रेशर हमको देखने के लिए नहीं मिल रहा है कि यहाँ से निफ्टी बहुत नीचे जा सकती है। जो इंपॉर्टेंट लेवल है 29 अक्टूबर का है, अगर 17,600 के लेवल्स को ब्रेक करता है तो हम लोग निफ्टी को नीचे जाता हुआ देख सकते हैं। बात करें बैंक निफ्टी की, तो बैंक निफ्टी में एक वीकनेस हमको देखने के लिए मिल रही है अभी। यहाँ पे देखें तो बैंक निफ्टी ने 29 अक्टूबर के लो को ब्रेक किया है। हम लोग समझते हैं निफ्टी के बारे में अच्छी तरह, उसके बाद बैंक निफ्टी की बात करेंगे। डेली चार्ट में देखें तो डेली चार्ट में तीन दिन से कंटिन्यू लोअर लोज और लोअर हाइज बन रहे हैं, तो एक ये नेगेटिव सेंटीमेंट है। हर एक कैंडल का नया लो है और लोअर लो है, लोअर हाइज है। मतलब हर एक कैंडल एक नया लो बना रहा है और एक नया लोअर हाई भी बना रहा है। बात करें वीकली चार्ट्स में, तो वीकली चार्ट्स में लोग ये देख सकते हैं कि बेहतर तरीके से निफ्टी ने एक हायर लो एस्टैब्लिश किया है और आज का 8 नवंबर का जो ये वीक चल रहा है उसमें मोस्ट ऑफ कोशिश चल रही है retailers को, retailers को मार्केट से बाहर निकालने की। क्यों? क्योंकि अगर नया एक नया हाई लेके जाना है निफ्टी को, तो वहाँ पे रिटेलर वो पार्टिसिपेट नहीं चाहते, क्योंकि रिटेलर छोटे छोटे प्रॉफिट बुक कर सकते हैं और करने लगते हैं वो। अब यहाँ से अगर हम लोगों ने टारगेट की बात की थी कि क्या है, तो एक चेक कर सकते हैं हम लोग जो टारगेट निकल के आ रहा है निफ्टी का, वो आ रहा है 19,200। अभी 19,200 और आज जो चल रहा है वो 17,800। तुम लोग ये देख सकते हैं कि 1400 पॉइंट का लेवल है और 1400 पॉइंट अगर निफ्टी को लेके जाना है एफआईएस को, डीआईएस को, तो वो बिल्कुल नहीं चाहेंगे कि उसमें रिटेलर पार्टिसिपेट करें, क्योंकि रिटेलर 200-300 पॉइंट पे बेचने लगते हैं। अब बात करें हम लोग मंथली चार्ट पे, तो मंथली चार्ट पे भी अब तक इस मंथ में निफ्टी पॉजिटिव है 201 पॉइंट। अब बात करते हैं हम लोग बैंक निफ्टी की। बैंक निफ्टी को आर्ली कैंडल्स में देखें तो आर्ली कैंडल्स में कंटिन्यू डाउन ट्रेंड में ट्रेड कर रहा है बैंक निफ्टी, और ये डाउन ट्रेंड कब तक कंटिन्यू रह सकती है? जब तक जब तक एक फ्रेश हायर लो स्टैब्लिश ना हो, एक लोअर लोज जिस तरीके से बना रहा है, एक हायर लो स्टैब्लिश होना चाहिए। यहाँ पे ये जो लेवल है ये चैनल को ब्रेक करे बैंक निफ्टी, एक 39,200 के लेवल्स को टच करे, उसके बाद फिर एक हायर लो स्टैब्लिश करे, और उसके बाद हम लोग देख सकते हैं कि निफ्टी अपने ट्रेंड को रिवर्स करके एक घंटे में आगे जा सकता है बैंक निफ्टी। बात करें डेली चार्ट्स में, तो डेली चार्ट में हम लोग ये देख सकते हैं किस तरीके से 29 अक्टूबर के लो को ब्रेक किया है, उसके ऊपर सस्टेन कर रहा है। अगर ये लेवल ब्रेक करके इसके नीचे ट्रेड करता है तो हम लोग आने वाले टाइम में बैंक निफ्टी को और नीचे जाता हुआ देख सकते हैं। यहाँ पे देखें तो बैंक निफ्टी ने प्रीवियस जो हाई था वो प्रीवियस हाई था 38,377 और आज का जो लो है वो, वो है 38,346। तुम लोग ये देख सकते हैं कि प्रीवियस, प्रीवियस लो के नज़दीक में इसको सस्टेन किया है और यहाँ पे ज़्यादा से ज़्यादा चांसेस हैं कि अगर यहाँ से अगर बैंक निफ्टी टूटता है, क्योंकि ऐसे चांसेस निफ्टी को देख के नहीं लग रहे हैं कि बैंक निफ्टी यहाँ से ब्रेक होगा। और वीकली चार्ट्स में देखें तो वीकली चार्ट्स में इस लेवल को ब्रेक किया तो एक, एक हम लोग ये देख सकते हैं कि थोड़ा सा वीकनेस हमको बैंक निफ्टी में देखने के लिए मिल रहा है। यहाँ पे हम लोग ये चेक कर सकते हैं ट्रेंड लाइन, ट्रेंड लाइन को किस तरह से फॉलो कर रहा है निफ्टी, बैंक निफ्टी माफ करना। अब ये अगर इस ट्रेंड लाइन को ब्रेक करके नीचे चला जाता है तो हम लोग ये देखेंगे कि बैंक निफ्टी एक नेगेटिव इंडिकेट कर रहा है और वो नीचे जाने के उसके ज़्यादा चांसेस हैं। मंथली चार्ट में देखें तो इस मंथ में अभी तक बैंक निफ्टी 55 पॉइंट माइनस है। तो ओवरऑल देखें, समझे हम लोग ईएमएस पे भी पहले फिर ओवरऑल समझते हैं कि निफ्टी और बैंक निफ्टी में हमको क्या स्ट्रेंथ दिख रहा है। अब देखें हम लोग निफ्टी के बारे में, तो निफ्टी हर ईएमएस के ऊपर ट्रेड कर रहा है ज़्यादा करके, मगर डेली चार्ट्स में, डेली चार्ट्स में हम समझने की कोशिश करें तो डेली चार्ट्स में फाइव ईएमए के नीचे है, मीडियन के नीचे है। यहाँ पे देखें तो एक नेगेटिव सेंटीमेंट क्रिएट होता हुआ दिख रहा है, एक रेजिस्टेंस लिया है मीडियन का बीस ईएमए का, और जो बॉलिंजर बैंड है वो फ्लैट हो चुका है, मतलब एक साइडवेज जोन चालू हो चुका है। हम लोग यहाँ से देख सकते हैं यहाँ तक बॉलिंजर बैंड किस तरीके का फ्लैट होता हुआ जा रहा है। बात करें हम लोग वीकली चार्ट्स पे, तो वीकली चार्ट्स पे अब तक हम लोग देखें तो जो निफ्टी है आज के दिन भी फाइव एम ए के ऊपर ही हमको नजर आ रहा है। हम लोग यहाँ पे चेक कर सकते हैं, मतलब एक पॉजिटिव सेंटीमेंट है। वीकली चार्ट पे फाइव एम ए के नीचे अब तक नहीं आया है। बॉलिंजर बैंड में स्प्रेड है, खुला हुआ है, मतलब वीकली चार्ट पे वॉलेटिलिटी हमको दिख रही है और मंथली चार्ट पे वॉलेटिलिटी दिख रही है। अब बात करें बैंक निफ्टी की, ये बैंक निफ्टी में क्या लग रहा है, कैसे स्ट्रेंथ है और क्या हो सकता है। ये देख सकते हैं कि 50 ईएमए को पहली बार बहुत दिन के बाद बैंक निफ्टी ने टच किया है। ये जो टच किया था वो अगस्त में किया है। अगस्त के बाद डायरेक्टली हम लोग ये देख सकते हैं कि अभी नवंबर में कर रहा है, मतलब तीन महीने के बाद वापस एक, एक अच्छी चीज़ है। यहाँ पे अगर रिट्रेसमेंट लेता है और एक हायर लो स्टैब्लिश करता है और वापस अप ट्रेंडिंग हो जाता है, जो प्राइस एक्शन हमको दिखाएंगे और समझाएंगे। तो एक 50 EMA को टच किया है तो बहुत स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है जहाँ पे, वहाँ पे टच कर रहा है। अगर वो सपोर्ट सस्टेन नहीं होता तो हम लोग बैंक निफ्टी को नीचे जाता हुआ देख सकते हैं। यहाँ पे देखें तो फाइव EMA के नीचे ट्रेड कर रहा है। वीकली चार्ट्स में एक नेगेटिव सेंटीमेंट है और मंथली चार्ट में फाइव EMA के ऊपर है। ओवरऑल देखें तो निफ्टी स्ट्रॉन्गर है कंपेयर टू बैंक निफ्टी, और बैंक निफ्टी में हमको सेलिंग प्रेशर थोड़ा सा देखने के लिए मिल रहा है। ओवरऑल हमको अपनी पोजीशंस होल्ड करनी चाहिए बाइंग साइड की। अगर twenty nine, 29 अक्टूबर का लो अगर निफ्टी भी ब्रेक करता है तो हमको अपनी पोजीशन सेल आउट करके मार्केट से बाहर रहना चाहिए और फिर देखना चाहिए कि क्या बन रहा है मार्केट में पोजीशन। अब हम समझते हैं एनएसई की साइड पे क्या रहा आज। एनएसई की साइड की बात करें तो आज आठ कंपनियां प्लस रही, इकतालीस कंपनियां माइनस रही और एक कंपनी अनचेंज रही। बर्नल शेयर्स में टाइटन, हिंडाल्को, जेएसडब्ल्यू स्टील, टीसीएस और महिंद्रा एंड महिंद्रा रहे। गिरनल शेयर्स में SBI, ONGC, SBI life, Bajaj Finserv और टेक महिंद्रा रहे। मोस्ट एक्टिव शेयर्स अगर देखें तो Tata steel most active shares रहा। नायका, टाटा मोटर्स, एलएनटी और रिलायंस में सबसे ज्यादा वैल्यू के ट्रेड हुई है। क्वांटिटी ट्रेड कहें तो Idea, Yes Bank, Zomato, Bank of Baroda और टाटा पावर में सबसे ज्यादा क्वांटिटी ट्रेड हुई है। अगर हम आपको थोड़ा सा भी stock market के बारे में अपडेट कर पा रहे हैं, कुछ बता पा रहे हैं, तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें इस वीडियो को अपने फ्रेंड और रिलेटिव के साथ कि वो भी stock market के मूवमेंट को बेहतर तरीके से समझ सके। नमस्कार, धन्यवाद।